हेलो डिये स्टोई वेलकम बैक टूबर चैनल आरके सईंटर दोस्तों आज के वीडियो में लोग जानने वाला है एक मौस्ट इपॉर्टन प्रसंट जो आपके एक्जामरेशन के लिए भी भी आई होने वाला है तो आज का प्रसंट हमारे इस प्रकार से होने वाला है कि निबंद लिखन किसको कहते हैं तो देखिए तो अगर बात करते हैं निबंद लिखन का किसका निबंद लिखन के परिभासा काता लिखेंगे इस प्रकार से कि अपने बिचारों और भावों को जब हम नियंतरिन धंग से लिखते हैं तो उसे ही हम लोग क्या कहते हैं निब मैं लुझए करते हैं तो उसी को वंध हैं चैकल नीबंद कहते हैं क्या concerned city का जैसा कि माल जो मैं अपने डेली रूटीन के बारे हम लिख रहाँ कि इसके बारे मैं की दिन वर मैं क्या करता हो तुम पहले शिर्चा करता है ठीक है तुम्हें नहीं कि पहले मैं लिख लूँगा मैं खाता हूं उसके बाद मैं ब्रस करता हूं है ना तो वही कहा गया है कि जब हम लोग अपने बातों को जुआ ना करमबत तरीके से लिखते हैं सही प्रोवक से लिखते हैं उसको हम लोग क्या कहते हैं निबंद कहते हैं निबंद कहते है नहां तक आप नहीं समझे होगे ति आगे समझ जाएगा लिखा हुआ है निबंद दो सब्दों से बना हुआ है निबंद जो हो दो सब्दों से बना हुआ क्या क्या निपलस बंद किसका किस से निपलस बंद से बना हुआ है जिसका अर्थ होता है अच्छी तरीके से बना हु आप अपने विचारों और भावों को एक व्यवस्तित रूप में परस्तूत कर सकते हैं, क्या कहा गया, कि निबंध एक ऐसी रचना है, जिसके द्वारा हम क्या कर सकते हैं, अपने विचारों को अपने भावों को जो आना व्यवस्तित रूप से एके करके सही तरीके से क्या क कर सकते हैं परस्तूत कर सकते हैं उससे ही हम लोग क्या कहते हैं दोस्तों निबंध लेखन कहते हैं क्या कहते हैं निबंध लेखन ठीक है अब देखे कहा गया कि निबंध हिंदी भासा का वह लिखित रूप है अगर निबंध की बात करते हैं तो निबंध जो आना हिंदी भा भासा का वालिकीत रूप है जिसमें हम लोग क्या करते हैं अपने बिचारों को अपने परिवासा दिया है यहां पे पंडित स्यामसुंदर दाज जी क्या कहते हैं तो यह कहते हैं कि निबंद वाल एक है जिसमें किसी गहन विषय पर बिस्तार पुरुवक धंग से विचार किया जाता है क्या समझ गया निबंद के परिभासाओं के बारे में समझ गया आप यहां पर कि निबंद लिखते समय कि बातों को ध्यान रखना चाहिए तो देखी हैं इतों लिखा वार्य है कि जिन बातों को ध्यान रखना जोगं country निभन लिखने समय वह निम्लिखी दूरूप में निबंध को चुनेंगे, जिसके बारे हम हम लोग बढ़ियां से जानते हैं फिर थे को बताना पड़ेगा ना कि हम राष्टी एक्ता पे लिख रहे हैं तो सबसे पहले आपको क्या लिखना पड़ेगा टाइटल लिखना पड़ेगा फिर कहा गया कि अपनी समझ ग्यार और अनुभाव के अधार पर निबंद को उसके प्रमुक अंगो और थार्त विभिन बिन्दू में बाट लेना चाहिए ठीक है मिस अपने अनुशार से अपने समझ के अनुशार से अपने ज्यान के अनुशार से आपको क्या करना चाहिए निबंद को जो है ना उसके अंगों में बाट लेना चाहिए ठीक है जैसे वह क्या सिसर्क देना पहला प्रस्तावना में बाट लेना ठीक है उसक कि इंपॉर्टेंस में बाट लेना फिर उप सनहार में बाट लेना तो यह चीज करना चाहिए या ना कि यह क्या बताना चाहरा है फिर देखे पांच में कहा गया है कि वाकि छोटे छोटे हो ताकि आप वाकि रचना में ना उलज़कर जादा गलतिया करने से बच सके में इसका गया है कि जब आप निबंद लिखोगे ना तो उस समय वाकि जो है वो कैसा होना चीए चूटे-चूटे होना चीए ताकि लोग उसको बढ़िया समझ पाए और आप उसमें उलजे ना है ना फिर चाटा वाक आगया कि निबंद लिखने में एकी बात को बार बार दोराने से बचना चाहिए जम लोग निबंद लिखते आना तो निबंद लिखने के समय एकी बात को बार बार नहीं दोराना चाहिए ठीक है क्योंकि जब पढ़ने वाला एकी बात को बार बार देखेग आप अंडरलाइन जरूर किजेगा ठीक है आगे कहा गया कि लिखने के बाद उसे पढ़िए उसमें अवस्यक सुधार किजिए अर जब आपका लिखा हुआ हो जाएगा ना तो उसको एक बार आप अवस्य पढ़िएगा क्योंकि जहां पर गल्ती होगा उसको आप अवस्य आप यहां पर बाती आती है कि बताईए कि निबंद लेखन के अंग कि निबंद लेखन के क्या क्या अंग है क्या बात आएगा कि निबंद लेखन के क्या क्या अंग है तो कहा जाता है कि निबंद लेखन के परमुक चार अंग होते हैं निबंद के परमुक चार अंग होते है अब देक्वें यहां पे हम लोग इसको बिसार समझेंगे कहा गया कि निबंध लिखन में हमें चार अंगों को निबंध का हिस्सा बनाना अवस्यक है टीक है बेखने के समय हम लोग को चार अंग जो ना मतल barely को चार भागों में भाटना अती अवस्यक होता है जिसमें से नीचे दिये गए पॉइंट इस सामिल है पहला आपका सिसर्क ठीक है कोई भी निबंद आप लिखोगे तो निबंद लिखते समय सिसर्क देना अती अवस्यक होता है मिस टाइटल देना उसका अती अवस्यक होता है क्योंकि कहा जाता है कि निबंद में हमेशा सिसर्क जो आकर्सक होना चरूर है ठीक है जब हम तुम निबंद लिखते हैं तो निबंद का जो सिसर्क होता है टाइटल जो होता है वो हमें इसा आकर्सक होना चीए ठीक है क्योंकि उसी के अनुसार से लोग उसको पढ़ते हैं कालिया कि सिसर्क पढ़ने से लोगों में उत्चुकता बढ़ती है जब लोग टाइटल पढ़ते हैं टाइटल पढ़ने के बाद लोगों में क्या होता उसको पढ़ने का जिग्यासा उत्पन होता है, लोग उसको पढ़ने के लिए उतावले होते हैं, फिर देखिए, दूसरा इसका अंग है परस्तावना, क्या है, परस्तावना, कहा गया कि निबंद में सबसे स्रिष्ट परस्तावना होता है, निबंद में सबसे स्रिष्ट क्य ही प्रभाव पड़ता है ठीक है मिस कहा सकते हैं कि निबंद की शुरुवात में जो ना हम लोग कोई अलग प्रकार का कवीता लिख सकते हैं ठीक है उधारन दे सकते हैं किसी प्रकार से उपका सुरुवात कर सकते हैं किसमें परस्तावनाव में ठीक है फिर कहा गया विसे विस्तार क्या है कहा गया विसे विस्तार कहा जाता है कि निबंद में विसे विस्तार का सरोपरमुक अंस होता है इसके अंदर तीन से चार अनुछेदों को अलग अलग पहलुओं पर बिचार प्रकट किया जा सकता है और निबंद लिकन में इसका संतुरन होना बहुत ही अवस्तिक है? भिसे विस्तार में निबंदकार अपने दृच्टीकोन को प्रकट करते हुए बता सकता है, ठीक है? आपका प्रसावना के बाद, तिसरा जो आता है, वो क्या था? भिसे विस्तार, और लास्ट में जो आपका आता है उपसनहार क्या है उपसनहार कि आपको अंद करना है निस्कर्स के साथ में ठीक है तो वह कहा गया कि उपसनहार को निबंद के सबसे अंद में लिखा जाता है जिसमें पूरी निबंद में लिखे हैं कि बातों को हम एक छोटे से लाइन में लिखते हैं जिसमें क्या करते हैं हम लोग पूरे निबंद में जो बाते लिखे हैं उसको हम लोग एक छोटे से लाइन में जोना लिख करके बया कर देते हैं का गया कि इसके अंदर हम संदेश लिख सकते हैं, कोई उपदेश दे सकते हैं, कोई विचार दे सकते हैं, और कविता के पंकती के माधियम से जो ना, इसको हम लोग समाप्ट कर सकते हैं, किस में लिख करके, उपसनहार में लिख करके, तो आईए चलिए मैं आपको के लिखावा, टाइटल लिखावा, क्या लिखावा है, टाइटल लिखावा है, उसके बाद जो हम लोग कुछ पंक्ति के माधियम से इसको स्टार्ट किये हैं, और देखे, सबसे पहला पुइंट जो हम लोग बनाया है, वो प्रस्तावना बनाया है, क्या बनाया है, प्रस्त स्टार में ठीक है फिर और लिखे हैं इसमें कि भारत में राष्ट्रिय एक्ता भारत में राष्ट्रिय एक्ता के बारे हम बताया गया है उसके बाद जो है ना लास्ट में आता हमारा निसकर्स ठीक है जिसकों लोग उपसनहार कहते है तो इस प्रकार से दोस्तों आपको क्या